Hello everyone, welcome to studytime with new informative video. UPSSSC से lekhpal की भर्ती आनी थी और इसका इंतज़ार जो है विद्यार्थियों के द्वारा बहुत लंबे यानी कि प्राचीन काल से किया जा रहा था और UPSSSC कुंभकर्ण की तरह सोया हुआ था, लेकिन अब जो वो lekhpal का जो Notification है वो जारी कर दिया गया है। तो आप सभी के लिए एक बहुत ही अच्छी खुशखबरी है कि lekhpal का जो Notification है, lekhpal भर्ती 2022 का जो Notification है वो जारी कर दिया गया है। तो आप जाकर इसका जो आवेदन है वो कर सकते हैं, लेकिन उसके पहले आपको इसका जो कंप्लीट Notification है वो पता होना चाहिए, वो पढ़ा होना चाहिए आपको। तो यहाँ पर हम जो कंप्लीट Notification है उसके बारे में देखने वाले हैं कि कौन-कौन इसमें आवेदन कर सकता है, कौन इसमें आवेदन नहीं कर सकता है, योग्यता क्या है, सिलेबस क्या है, सारी चीज़ें डिटेल में देखने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं Notification. तो ये देखिए, उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग का जो ऑफिशियल वेबसाइट थी वहाँ से ये जो नोटिस है यानी कि Notification है वो डाउनलोड किया गया है और कंप्लीट जो Notification है वो यहाँ पर हम देखने वाले हैं। तो आवेदन जो है आपके 7/1/2022 से शुरू हो जाएंगे, यानी कि 7 तारीख से आप आवेदन कर सकते हैं और 28 जनवरी तक ही कर सकते हैं। तो कहीं पीईटी की तरह आप अंतिम दिन के लिए, लास्ट डेट के लिए ना बैठे रहें। तो 7 के बाद 8, 9, 10, 15 के पहले पहले आप लोग इसका जो आवेदन है वो ज़रूर कर लें, जो भी इसमें फॉर्म फिल करना चाहते हैं विद्यार्थी। मेरी आप सभी से यही सलाह है कि जितना जल्दी हो सके फॉर्म फिल कर लें 15 तारीख के पहले पहले। लास्ट डेट के लिए इंतज़ार बिल्कुल ना करें, फिर कहीं साइट नहीं चलती, कहीं कुछ नहीं होता है और आपने पीईटी के समय देखा ही होगा। तो ये सारी चीज़ें बताई गई हैं। और अगर आप आवेदन करते समय कोई गलती कर देते हैं तो 4 फरवरी तक आप उसमें सुधार कर सकते हैं। बाकी चीज़ें यहाँ पर देखिए दी गई हैं कि विशेष जो कथन है कि उपरोक्त विज्ञापन के सापेक्ष आवेदन व फीस जमा करने की तिथि जो है 28/1/2022 तक ही है। इसके बाद कुछ भी स्वीकार नहीं किया जाएगा और आवेदक अपने आवेदन का प्रिंट आउट तब तक नहीं निकाल सकेगा जब तक कि उसकी फीस समायोजन बैंक द्वारा नहीं कर दिया जाता। मतलब बैंक नहीं बता देगा कि हाँ फीस आ गई, तब तक आप प्रिंट आउट कंप्लीट जो है वो नहीं निकाल पाएंगे। ये सारी चीज़ें यहाँ पर वही चीज़ें बताई गई हैं। ये देखिए, ये यहाँ पर बताया गया है कि कौन-कौन इसका जो फॉर्म है वो फिल कर सकता है। तो जिसने भी पीईटी का एग्ज़ाम दिया था उनका परसेंटाइल स्कोर जारी किया गया है, तो वो सभी विद्यार्थी इसमें जो फॉर्म है वो फिल कर सकते हैं। पहले ये चर्चा चल रही थी कि 70% लेंगे, 80% लेंगे, तो कोई भी कंफर्म नहीं था। लेकिन अब यहाँ पर इन्होंने बता दिया है कि आवेदन सभी कर सकते हैं, बाद में शॉर्ट लिस्टिंग जो है वो UPSSSC के द्वारा की जाएगी और फिर कौन ये परीक्षा दे पाएगा वो ये बताएंगे, एक ऑफिशियल नोटिस जारी करेंगे और उसके माध्यम से बता देंगे ये कि इतनी कट ऑफ तय की गई है और वही विद्यार्थी जो है फॉर्म का मतलब जो एग्ज़ाम होगा वो दे पाएंगे। फॉर्म इसमें सभी लोग फिल कर सकते हैं जिन्होंने भी पीईटी का एग्ज़ाम दिया था। ऐसा नहीं कि पीईटी का एग्ज़ाम भी नहीं दिए और आप सोचें कि हम भी फॉर्म भर दें, तो ऐसा नहीं होने वाला है, ठीक है। तो आप समझ गए होंगे कि क्या कैसा चीज़ है। सभी लोग जिन्होंने भी पीईटी का फॉर्म भरा था और एग्ज़ाम दिया है वो सभी इसमें आवेदन कर सकते हैं। अब अगर आगे बात की जाए कि इसमें जो फ़ीस है वो कितनी रखी गई है, क्योंकि ज़्यादातर लोग, सभी लोग यही बोल रहे थे कि अभी पीटी करा लेंगे, इसके बाद फिर ये Notification निकालेंगे, उसमें सबसे फॉर्म भरवाएंगे और खूब पैसा छापेंगे। तो UPSSSC को ये समझ आ चुका था, तो उसने यहाँ पर फ़ीस जो है बहुत ही कम रखी हुई है, मात्र पच्चीस रुपये जो आपकी फ़ीस है वो रखी हुई है कि ऐसा कुछ नहीं है, हम पे आरोप ना लगाएं, भले ही हम करते हों वो अलग बात है, लेकिन आरोप आप नहीं लगाएं। तो पच्चीस रुपये जो फ़ीस है वो यहाँ पर रखी गई है। मतलब कि आवेदन की जो फ़ीस है वो तो इन्होंने जीरो रखी है सभी के लिए, लेकिन ऑनलाइन प्रक्रिया की जो शुल्क है, ऑनलाइन प्रक्रिया शुल्क फ़ीस पच्चीस रुपये वो बस आपकी लगेगी। यानी कि वैसे सबका फ्री ही किया हुआ है इन्होंने कि आप आरोप ना लगाएं बिल्कुल भी, ऐसा कुछ नहीं है। चलिए आगे देखिए, अगर आप आवेदन करते समय कोई गलती कर देते हैं तो फिर उसमें सुधार की भी गुंजाइश है, लेकिन किन चीज़ों पर सुधार किया जा सकता है तो वो यहाँ पर सारी चीज़ें बताई गई हैं कि नाम में अगर वर्तनी की गलती हो गई है, पिता के नाम में गलती, पत्राचार का पता, ईडब्ल्यूएस और ये सारी चीज़ें अगर आपकी गलत हो गई तो इनमें सुधार किया जा सकता है। ऐसा नहीं कि पूरा का पूरा फॉर्म में ही आप सुधार कर लें, तो ये चीज़ें यहाँ पर बताई गई हैं। पदों का विवरण यहाँ पर दिया गया है कि एज जो है वो अट्ठारह से चालीस आपकी जो एज है, अनारक्षित के लिए तीन हज़ार दो सौ इकहत्तर पद हैं, अनुसूचित जाति के लिए सोलह सौ नब्बे पद, अनुसूचित जनजाति के लिए एक सौ बावन पद, ओबीसी के लिए दो हज़ार एक सौ चौहत्तर पद पद जो हैं वो हैं, और ईडब्ल्यूएस के लिए सात सौ अंठानवे पद। टोटल जो वैकेंसी आई है वो आठ हज़ार आठ सौ पचासी वैकेंसी निकाली गई है। और अगर आगे बात की जाए योग्यता की कि योग्यता क्या मांगी गई है, तो यहाँ पर सीधा सीधा दिया है कि आपका इंटरमीडिएट होना चाहिए और ट्रिपल सी, पहले चर्चा थी कि ट्रिपल सी मांगा जाएगा, तो ऐसा कुछ भी नहीं है, सिर्फ आपका जो इंटर है वो कंप्लीट होना चाहिए। और अधिमानी अर्हता में तो ये चीज़ें दी ही रहती हैं, तो केवल अगर आपका इंटर है तो आप इसका जो फॉर्म है वो फिल कर सकते हैं। आयु सीमा अट्ठारह से चालीस है और बाकी जो S C S T category के हैं, ओबीसी हैं, विकलांग हैं, उनको अलग से जो छूट मिलती है राज्य सरकार के द्वारा वो वैसे ही दी जाएगी। अगर यहाँ पर परीक्षा योजना की बात की जाए कि पेपर का पैटर्न क्या रहेगा, तो सेम वही पैटर्न है जो पिछली परीक्षाओं का था, मतलब पहले जो भर्ती हुई थी आपकी, लेकिन उसमें आपका इंटरव्यू था, यहाँ पर इंटरव्यू नहीं है, तो जो प्रश्न है उनकी थोड़ी-थोड़ी संख्या बढ़ा दी गई है। यानी कि हिंदी आपकी पच्चीस नंबर की आएगी, गणित आपकी पच्चीस नंबर की आएगी, सामान्य ज्ञान पच्चीस नंबर का आएगा और ग्राम समाज एवं विकास पच्चीस नंबर, कुल सौ नंबर का आएगा। दो घंटे का आपको समय यहाँ पर दिया जाएगा। अब आगे यहाँ पर पूरा पाठ्यक्रम दिया गया है कि हिंदी में क्या-क्या पूछा जाएगा, ये सारी चीज़ें दी गई हैं।
रेखा गणित, सामान्य ज्ञान और सारी चीज़ें यहाँ पर सिलेबस पूरा कंप्लीट दिया गया है, क्या कैसे क्या पूछा जाएगा। तो यहाँ पर आपको जो कंप्लीट Notification है उसकी जो महत्वपूर्ण बातें थी वो आपको यहाँ पर बता दी गई हैं। आप इस Notification को खुद से भी एक बार अच्छे से पढ़ लें फॉर्म फिल करने के पहले। सो थैंक यू, मिलते हैं नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। और अगर कोई आपका क्वेश्चन है, क्वेरी है तो कमेंट सेक्शन के माध्यम से आप पूछ सकते हैं। Thank you.